दिल्ली एनसीआर के अलावा देश के दूसरे हिस्से में भी प्रदूषण से हाल बेहाल है। मुंबई के मरीन ड्राइव के पास आपको बता दें स्मॉग नजर आ रहा है, तो ताज नगरी आगरा का भी हाल कुछ जुदा नहीं है। यहां भी प्रदूषण का स्तर लगातार बढ़ता जा रहा है। अलीगढ़ की बात करें तो अलीगढ़ में भी प्रदूषण से बुरा हाल हो चुका है। तो प्रदूषण इस समय लगातार देखा जा रहा है और हवा में कह सकते हैं कि जैसे जहर घुल चुका हो। AQI भी आपको बता दें लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। एयर क्वालिटी इंडेक्स की बात करें तो इसमें भी लगातार इजाफा देखा जा रहा है। दिल्ली एनसीआर की हवा भी इस समय खराब हो चुकी है और इस हवा का सीधे तौर पर लोगों की सेहत पर बुरा असर पड़ रहा है। तो ये अलग अलग तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। देखिए आप किस तरह से हवा में आपको बता दें प्रदूषण नजर आ रहा है। और दिवाली से पहले दिल्ली की हवा भी खराब हो गई है। हाल ये है कि आनंद विहार में आपको बता दें एयर क्वालिटी इंडेक्स की बात करें तो 405 तक पहुंच गया है। दिल्ली एनसीआर के अलावा देश के दूसरे हिस्सों में भी प्रदूषण से हाल बेहाल है। मुंबई के मरीन ड्राइव के पास स्मॉग नजर आ रहा है, तो ताज नगरी आगरा का भी हाल कुछ ऐसा ही है। यहाँ भी प्रदूषण का स्तर बढ़ता जा रहा है। अलीगढ़ में भी प्रदूषण से बुरा हाल है। ये कुछ तस्वीरें अलग अलग आपको दिखा रहे हैं। देखिए किस तरह से आपको बता दें हवा खराब हो चुकी है और इस हवा में सांस लेना लोगों के लिए दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। ये आगरा की कुछ तस्वीरें आपके सामने, ये देख सकते हैं आप, धुंधला आपको ये धुंधली तस्वीर नजर आ रही है और ये तस्वीर है आगरा की। जिस तरह से आपको बता दें हवा में इस समय प्रदूषण देखा जा रहा है। एयर क्वालिटी इंडेक्स की बात करें तो अलग इसमें लगातार इजाफा हो रहा है और ये तस्वीरें फिलहाल आपके सामने अलीगढ़ से हैं। अलीगढ़ में भी देख सकते हैं कुछ ऐसा ही हाल यहाँ पर नजर आ रहा है और ये हवा लोगों की सेहत के लिए आपको बता दें खतरनाक साबित हो रही है। तो सांसों पर संकट इस समय लोगों पर सीधे तौर पर देखा जा रहा है। तो देखिए दिल्ली इस समय गैस चैम्बर में तब्दील हो गई है। सांस लेना मुश्किल हो रहा है और कहा जा रहा है कि दिल्ली में अगले पंद्रह दिनों तक प्रदूषण से राहत मिलने की उम्मीद नहीं है। देखिए आप रिपोर्ट।
देश की राजधानी दिल्ली समेत पूरे एनसीआर में लगातार जो वायु गुणवत्ता सूचकांक है वो चिंताजनक है। दिल्ली की आबोहवा अभी भी प्रदूषण से, धुएं से भरी हुई है, सांस लेने लायक हवा नहीं है। दिल्ली के यदि AQI लेवल की आज सवेरे, रविवार की यदि सवेरे की बात की जाए तो दिल्ली का जो AQI लेवल है वो ओवरऑल एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है दिल्ली का वो ओवरऑल दो सौ इक्यावन बना हुआ है, जो कि अनहेल्दी कैटेगरी में आता है। ये देखिए, ये दो अब से थोड़ी देर पहले का अपडेट है, ये अनहेल्दी कैटेगरी में आता है और ये दो सौ इक्यावन अनहेल्दी है। और इसके अलावा यदि दिल्ली के दूसरे इलाकों की यदि बात की जाए तो ये देखिए द करंट, जो AQI है वो तेरह गुना है जो डब्ल्यू एच ओ की रिकमेंडेशंस हैं स्वस्थ हवा के लिए, यानी उस रिकमेंडेशन से तेरह गुना ज़्यादा ख़राब हवा है दिल्ली की। और ये देखिए जो दिल्ली के दूसरे इलाके हैं, अशोक विहार में अनहेल्दी है, बालीनगर में अनहेल्दी है, भलसवा में अनहेल्दी है, सभी जगह पर। और बवाना इंडस्ट्रियल एरिया में सीवियर है यानी अति घातक है, आनंद विहार में सीवियर है तीन सौ से ऊपर है यानी अति घातक है, ढाई सौ से तीन सौ, अ, बेहद ख़राब मानी जाती है और तीन सौ के ऊपर यदि AQI लेवल होता है तो उसे अति घातक यानी सीवियर स्थिति में रखा जाता है। मौसम विभाग का, का साफ तौर पर कहना है, केंद्रीय, अ, जो नियंत्रण प्रदूषण बोर्ड है उसका भी साफ तौर पर कहना है कि गुरुवार शुक्रवार को थोड़ी बहुत जो हवाएं चली थी उन हवाओं के चलने से दिल्ली वासियों को पॉल्यूशन से राहत मिली थी। जो धुएं का गुबार है दिल्ली के वातावरण पर, वो धुएं का गुबार हट गया था, हवा से आगे की तरफ सरक गया था। लेकिन अब चूंकि शनिवार से हवाएं नहीं चल रही हैं, वायुमंडल में, अ, जो, अ, धुआं है वो स्थिर जस का तस बना हुआ है। पराली जो जलने की घटनाएं हैं वो हो रही हैं। पाकिस्तान, पश्चिमी पंजाब, दूसरे इलाकों से ऐसी खबरें आ रही हैं कि वहाँ पर काफ़ी बड़ी मात्रा में पराली, अ, जो जलाई जा रही है उसका असर दिल्ली की भी आबो हवा पर पड़ रहा है। और दिल्ली सरकार के, अ, मंत्री हैं गोपाल राय, उन्होंने भी साफ तौर पर कहा है कि अगले दस से पंद्रह दिन दिल्ली की आबो हवा के लिए बेहद चिंताजनक हो सकते हैं। अ, जो आज रविवार है, सोमवार है, मंगलवार है, हवा नहीं चलेगी, जो पॉल्यूशन का लेवल है जस का तस बना रहेगा, जो धुएं का गुबार दिल्ली के, अ, वायुमंडल पर छाया हुआ है वो जस का तस बना रहेगा। हवा चूंकि नहीं चल रही है, कोई मूवमेंट नहीं है, ऐसे में दिल्ली की जो हवा है वो इसी तरीके से, अ, जो ख़राब, बेहद ख़राब जो स्थिति है AQI लेवल की वो बनी रहेगी। और उसके बाद में कहा जा रहा है कि उनतीस अक्टूबर के बाद में अगले पाँच से सात दिन और ज़्यादा चिंताजनक हो सकते हैं, क्योंकि हवा का मूवमेंट तब भी नहीं होगा। दीपावली के बाद में पटाखों का पॉल्यूशन होगा, इस बीच पराली, अ, जलाने की जो घटनाएं हैं वो बढ़ रही होंगी। तो कह लीजिए अगले दस से बारह दिन दिल्ली व एनसीआर के इलाकों के लिए, आसपास के इलाकों के लिए वायु गुणवत्ता सूचकांक के लिहाज से बेहद चिंताजनक होने जा रहे हैं। और दिल्ली में अभी भी जो हवा है वो बेहद खराब स्थिति में बनी हुई है। वीडियो जर्नलिस्ट सुमित कुमार के साथ मणिदीप शर्मा।